हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के पूर्व सांसद, पूर्व अध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष NandKumar Sai यहां मौजूद हैं। आज उन्होंने कांग्रेस प्रवेश किया और पूरे Chhattisgarh की राजनीति में हलचल आज मची हुई है। हमारे साथ NandKumar Sai जी यहां मौजूद हैं। नमस्कार। आज कांग्रेस ने आप, आप कांग्रेस में प्रवेश किया, कांग्रेस में पहला दिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ, कांग्रेसियों के साथ आपने कैसा महसूस किया? क्योंकि आप बचपन से लेकर अब तक भाजपा में रहे, संघ से जुड़े रहे, आज कांग्रेस भवन गए, वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस ली और आज दिन भर कांग्रेस, कांग्रेसियों के साथ रहे, कैसा लगा?
देखिए, <clears throat> एक नया अनुभव तो था, लेकिन वहां मैंने अनुभव किया, बहुत सारे लोग थे, उनके छोटे बड़े सब कार्यकर्ता थे और मेरे को लगा कि हाँ ये बात तो आई, कुछ परिस्थितियों के कारण यहाँ पर मुझे कांग्रेस ज्वाइन करना पड़ा और लगा कि नया जगह है, लेकिन लोग वहाँ भी क्योंकि उनकी सरकार है तो काम वाम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आए थे, ठीक ही था, कोई बहुत एकदम अजूबा नहीं था, सहज था, ठीक था और बातचीत भी हुई बहुत सारे कार्यकर्ताओं के साथ में।
क्या होता है साय जी, आपने जब से हम जान रहे हैं, जब से भारतीय जनता पार्टी बनी है, तब से हमने देखा है कि आप कांग्रेस की नीतियों का, कांग्रेस का विरोध करते आए हैं और अचानक ऐसा क्या हुआ कि भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति आपको अच्छी नहीं लगी? ऐसी क्या व्यथा थी, ऐसा क्या हुआ कि आप इतना व्यथित हो गए कि आप लंबे समय से जिस पार्टी से जुड़े हैं, जिस विचारधारा से जुड़े हुए हैं, उनको छोड़कर आपको ऐसी पार्टी ज्वाइन करना पड़ा जिसका आपकी रीति नीति पसंद नहीं थी?
मैं आपको बताऊं, मैं प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने की दृष्टि से एक साल से बहुत चिंतित हूं और लगातार कोशिश करता रहा। यहाँ हम कोई पद में नहीं हैं अभी, पद तो रहना भी नहीं चाहिए, नए लोगों को भी मिलना चाहिए जगह। एक सामान्य सदस्य था, यहाँ पर कभी चर्चा करने की कोशिश करता था, कोई सुनने को खाली नहीं। कोई महत्वपूर्ण बैठक में कभी जब निर्णय कोई करते होंगे तो उसमें नहीं था। एक सामान्य रूप में प्रदेश कार्य समिति में मैं था। यहाँ जब संभव नहीं हुआ तो मैं केंद्र के जो नेता हमारे वरिष्ठ हैं उन लोगों को मैसेज किया कि भाई मैं आपसे मिलना चाहता हूं, Chhattisgarh के संदर्भ में कुछ बातें करनी है। उनसे आता तो था कि उसको भेज दिया गया है, अध्यक्ष बात करेंगे, पांच करेंगे। ये साल भर इस तरह की गतिविधियों में हो गया और किसी ने कोई रिस्पांस नहीं किया। एक बात मुझे और लगता था कि बीजेपी में बहुत पहले जब अटल जी थे, उस समय कहा था कि भाई सत्तर वाली एज जो है वो माने नेताओं के रिटायरमेंट का है। अटल जी उसका विरोध करते थे कि अगर उम्र वाले नहीं होंगे, अनुभव कहाँ से लाओगे। तो ये सारी बातें थीं और मैं लगातार प्रयत्न करता रहा, किसी से समय नहीं मिला, किसी से चर्चा नहीं हुई। यहाँ तो लोग चाहते ही थे कि भाई अब इनका तो समय हो गया, खत्म है मामला।
और मैं व्यथित हो गया और कभी-कभी काम की दृष्टि से मुख्यमंत्री जी से मिलने जाता था और धीरे-धीरे इसमें चर्चा हुई, आगे बढ़े, कोई कोई बात आई, बहुत सारी बातें तो नहीं थी, लेकिन धीरे-धीरे ये चर्चा आ गया कि साय जी बहुत व्यथित हैं और कुछ बातें आगे बढ़ी और यहाँ तक मामला आ गया।
ये साय जी, एक चीज हम लोग जानना चाहते हैं कि आपने भारतीय जनता पार्टी छोड़ दी, भारतीय जनता पार्टी में आपकी नहीं सुनी जा रही थी, आपको तवज्जो नहीं दिया जा रहा था, आप दिल्ली गए, दिल्ली के नेताओं से भी बातचीत किए, वहां से भी आपको संतुष्टि नहीं मिली, अलग पार्टी बना सकते थे, कुछ दिन शांत रह सकते थे।
हाँ।
कांग्रेस ज्वाइन करने के पीछे ऐसी कांग्रेस की कौन सी नीति अचानक आपको पसंद आ गई कि आपने कांग्रेस ज्वाइन कर ली?
देखिए, ऐसा है, अलग पार्टी बनाना, बहुत सारी पार्टियां हैं, हम देख रहे हैं, उसमें मुख्य काम हमारा ये था कि यहाँ जो गरीब लोग हैं, जनजाति समाज के लोग हैं, जो अनुसूचित जाति लोग वर्ग के लोग हैं, उनका कुछ काम करना, पार्टी बना करके कोई नई लाइन वहां करना, इसके लिए न तो अभी समय था ना मैं समझता हूँ वो बहुत आ, की जा सकती है, वो सफलता की सीढ़ी उसमें हो सकती थी। मुझे लोगों का काम कराना है। कांग्रेस पार्टी पावर में है अभी, कुछ काम हमने देखा है इनको कि ये जो नरवा गुरुआ घुरुआ बारी ये वाला, इसको मैंने बहुत पहले भी एक बार मिला था, उनको कहा कि इसको कार्यान्वित करो तो ज्यादा अच्छा रहेगा। इसमें गौ की महिमा को बताया गया है। उसके बाद रामगण वनगमन पथ को भी कुछ काम कर रहे हैं, जो सनातन चिंतन के आधार पर जो बातें होती हैं उसमें भी कुछ काम था। और कौशल्या जी का यहाँ मायका है, भगवान राम का ननिहाल है, इस विषय में भी कुछ कुछ बातें ये कर रहे हैं। और बहुत सारी बातें वो जो गरीब लोग हैं उनको क्या क्या दे रहे हैं, मैं थोड़ा स्टडी भी कर रहा था। और पार्टी का बहुत महत्वपूर्ण नहीं था, व्यक्ति काम कैसे कर रहा है और इसमें आगे कुछ की जा सकती है क्या।
मतलब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का व्यक्तित्व आपको पसंद आया?
वो काम जो कर रहे हैं उसको मुझे लगा कि ये काम तो ठीक ही दिखता है और आगे चल करके इसको ठीक करना चाहिए, ये सारी बातें थी। और दूसरी प्रकार की जो संभावनाएं आप जो बता रहे हैं वो मुझे इस समय तात्कालिक रूप में छह महीने में चुनाव है, आने वाले समय में नई पार्टी कोई बना ले तो करेगा क्या वो, तो इसलिए अंततोगत्वा लोगों के काम की दृष्टि से मुझे लगा कि ये लाइन ठीक हो सकती।
आप तो ये बोल रहे हैं ना साय साहब, मगर आपके जो पुराने साथी हैं, भारतीय जनता पार्टी के पुराने जो नेता हैं, उनका यह कहना है कि पार्टी ने आपको सब कुछ दिया, नेता प्रतिपक्ष बनाया, अध्यक्ष बनाया, राज्यसभा सदस्य चुने गए, तमाम चीजें जो एक नेता को चाहिए वो सब आपको कुछ मिला, मगर आपकी पद की लालसा जो है आपको इस निर्णय लेने पर मजबूर की, ऐसा उनका कहना है। इस पर क्या कहना है?
नहीं, देखिए, हमारा कोई पद का मामला नहीं था। सवाल ये था कि आदमी का सम्मान तो हो, पद से क्या होता है। आप ऐसी स्थिति में उसको डाल दें कि वो अपमानित हो जाए और उसको कोई जगह ही नहीं मिलेगा, आदमी क्या करेगा। पद की लालसा का क्या मामला है। यहाँ अगर कुछ काम किसी का आप कर सकें, आपकी जीवन छोटी है, बहुत लंबी नहीं रहती है, तो उससे बड़ा कोई बात नहीं है। पदों में तो हम बहुत बड़े बड़े रहे, केंद्र में रहे हैं, पांच बार लोकसभा में रहे और विधानसभा में कई बार रहे, अलग अलग पदों में रहे, इसलिए उसकी बहुत लालसा वाला मामला गलत है। सवाल ये है कि किसी व्यक्ति को अपमानित कर दिया जाए तो कोई जगह तो देखेगा।
अच्छा, ये आप अपमान की बात तो कर रहे हैं, ये बात समझ में आ रही है, आपको तवज्जो नहीं दी जा रही थी। सबसे ज्यादा दुख किस बात का है कि आपको मरवाही से चुनाव लड़ने के लिए नहीं चाहते हुए भी चुनाव लड़ने को बोला गया? क्या आपको इस बात का तकलीफ है कि जूदेव जी मुख्यमंत्री बनना, बनने वाले थे मगर उनको नहीं बनाया गया? सबसे ज्यादा तकलीफ आपकी पार्टी से या परेशानी या दुख किस बात का है?
नहीं, देखिए, उस समय पार्टी में देखो, उस समय तो जोगी से तो हम ही लड़े थे, दो जगह से टिकट देने का कहा गया था, तब करा काट दी गई। और जूदेव जी तो हमारे भाई ही थे, उनको ऐसा ऐसा अपमानित किया गया। वहां पर वो एक कार्यक्रम कर रहे थे, सभा में थे, और वो खुड़िया दीवान उनके साथ में थे, उनके दत्तक पुत्र माने जाते थे, उनको पुलिस ने अपनी गवर्नमेंट में उठा करके ले गई, उसको डाल दिया। और वहां पर उस पर वो बेचारे बोलते रहे कि ऐसा कैसे हो रहा है। और आपको याद होगा उन्होंने कहा कि यहां तो प्रशासनिक आतंकवाद चल रहा है, ऐसी परिस्थिति थी, वो बहुत व्यथित थे वहां। और उनको कमजोर करने की दिशा में उस समय बहुत सारी बातें, लाल बत्ती बहुत सारी बात बांट दी गई और उनको किनारे डालने का, उनका महत्व को घटाने की कोशिश की गई थी। ये सारी बातें होती रहीं।
अच्छा साय जी, मेरे को याद है जब Chhattisgarh राज्य बना था, आप नेता प्रतिपक्ष थे, एक प्रदर्शन कर रहे थे, कांग्रेस की सरकार थी, आपका पैर टूट गया था, भारतीय जनता पार्टी के लोगों पर लाठीचार्ज किया गया, क्या आपने कांग्रेस को माफ कर दिया?
जी। जी। हाँ। अजीत जोगी मुख्यमंत्री। नहीं, उस समय का मामला, उस समय का विषय ये था, ये, ये पार्टी का विषय आज वहां बना हुआ है, ये बात नहीं थी। अजीत जोगी थे वहां और लाठीचार्ज हुआ, पैर टूटा था, एक सौ छियासठ लोग घायल हुए थे, फिर भी हम लगातार प्रदर्शन किए और सरकार बना के छोड़े। वो कांग्रेस वहां से बाहर हो गई थी। और परिस्थितियां अलग अलग समय का अलग अलग है, संदर्भ अलग अलग हैं, लेकिन ये बात जरूर है कि उस समय जो हमने लड़ाई लड़ी उसका परिणाम सरकार बनकर के पार्टी खड़ी होकर के दिखाई पड़ी। लेकिन वो भी जिस किस तरह का हुआ वहां पर आप सबको पता है।
आपके बहुत पुराने मित्र हैं विष्णु देव साय, जो प्रदेश अध्यक्ष भी थे। आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ली और प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर उन्होंने कहा कि आपके पार्टी छोड़ने का बहुत दुख है उनको। एक दूसरा बोले कि उतना ही आश्चर्य है कि जो जिंदगी भर, जो व्यक्ति जिंदगी भर कांग्रेस की रीति नीति का विरोध करते रहा, कांग्रेस की हर बात का विरोध करते रहा, आज वो कांग्रेस में चले गए, तो उनको दुख भी है और अफसोस भी है। क्या कहना चाहेंगे अपने मित्र को आप?
पार्टी में देखिए, विष्णुदेव साय बहुत समय अध्यक्ष रहे हैं, आप, मुझे बड़ा दुख हुआ और मैंने उसका विरोध भी किया। जिस दिन विश्व आदिवासी दिवस था उसी दिन विष्णुदेव साय को पार्टी से हटा दिया गया। मैंने कहा कि ये दुर्भाग्यपूर्ण है, आगे या पीछे अगर पार्टी अध्यक्ष बदलना था तो करना चाहिए था। विश्व आदिवासी दिवस के दिन एक आदिवासी नेता को आपने पद से हटा दिया।
अच्छा, इसी, इसी, इसी संदर्भ में बोलना चाहूंगा, आप दोनों मित्र हैं, विष्णुदेव साय ने कभी अपना दर्द आपके सामने व्यक्त किया कि क्या उनको हटा दिया गया, या आपके इस संबंध में कभी उनसे बातचीत हुई?
हाँ, मैंने टेलीफोन पर कहा था ये कैसे हुआ, पता नहीं कैसे हुआ, और वो मैं कहा ये अच्छी बात नहीं है, दुर्भाग्यपूर्ण है, ये ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था। बदलना ही था तो या तो आगे करते या पीछे करते, ये मैंने कहा था उनको।
अभी जो वर्तमान भारतीय जनता पार्टी की स्थिति है साय साहब, उससे बहुत सारे पुराने नेता हैं, बहुत से नेता हैं आपके समय के, वो भी थोड़ा सा अपने आप को अपमानित महसूस कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि उनको तवज्जो नहीं दी जा रही। तो ऐसे कुछ नेताओं ने अपना दर्द आपको व्यक्त किया है, क्या वैसे भी कुछ लोग और हैं कि आपके समान पार्टी छोड़ सकते हैं दुखी होकर?
नहीं, अभी तक तो मेरे संपर्क में कोई नहीं है और मैं ऐसा बहुत सारे लोग हो सकते हैं क्योंकि जो परिस्थिति पार्टी की है वो इसी टाइप की है, लेकिन मेरे संपर्क में आज तक इस तरह का कोई नहीं है। हो सकते हैं बहुत सारे लोग होंगे।
अच्छा, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की उपस्थिति में आपने आज कांग्रेस ज्वाइन किया, क्या कल इस्तीफा देने के पहले मुख्यमंत्री से आपकी बातचीत हुई थी? मुख्यमंत्री से कभी आपने जाहिर किया था कि आपकी, आपकी सोच, आपका व्यक्तित्व मुझको बहुत प्रभावित कर रहा है, आपकी जो योजना है मुझको प्रभावित हो रही है, पहले कभी ऐसी कोई बात हुई थी?
ऐसी कोई बात नहीं थी। कोई काम वाम की दृष्टि से हम जाते जरूर थे और वो पहले से भी हमारा बहुत सम्मान करते थे और आपस में बहुत पुराने समय से कुछ कुछ बातों को लेकर के, खाली राजनीति नहीं और भी विषय को लेकर के बातचीत तो होती थी, लेकिन ऐसा इस पार्टी बदलना है, वहाँ जाना है, इस संबंध में बात नहीं हुई थी। कुछ ही दिनों के बाद में ये अभी अभी ही जो परिस्थिति आगे बढ़ी, ये समस्या कुछ बातों को लेकर के हम जब आगे आए तभी ये बात आई है सामने।
अच्छा, आज विष्णुदेव साय ने एक बात कही है कि उनको लगता है कि कुछ दबाव है आपके ऊपर, कुछ किसी चीज के दबाव में आपने कांग्रेस ज्वाइन किया है, और ये वो ये भी बोल रहे हैं कि हम इसका पता लगाएंगे, वो आपसे बात भी करेंगे, और बात करने के बाद अगर लगता है कि कोई आपके ऊपर दबाव है तो वो भारतीय जनता पार्टी का रास्ता आपके ऊपर खुला है। तो क्या कभी कुछ ऐसी परिस्थिति बनती है तो कुछ उम्मीद रखें भारतीय जनता पार्टी वाले की? फिर
बिल्कुल नहीं, और कोई दबाव है ये बात बिल्कुल निराधार, सत्य से परे और तथ्यों के खिलाफ है, कोई ऐसी बात नहीं है।
अच्छा, एक चीज और आपसे पूछना चाहेंगे कि जो वीडियो आपका इस्तीफा दिए और अचानक आपका एक वीडियो आया था, उस वीडियो के बारे में बात हो रही थी कि बहुत सधा हुआ वीडियो था, बहुत संतुलित भाषा का इस्तेमाल था और ऐसा लग रहा था कोई टेक्निकल टीम बैठ के उस वीडियो को बनाई है, तो पूरी व्यथा जो है आपकी उस वीडियो में नजर आ गई। तो लोग ये जानना चाह रहे हैं आखिर वो कब आपने बनाया था, कब आपने पोस्ट किया?
वो अभी ही बनाए थे कुछ दो चार दिन पहले और उसको फिर पोस्ट किया था। परेशानी उसमें बहुत थी, लेकिन बनाने का काम उसको बढ़िया से बैठ करके चर्चा करके कुछ सब्जेक्ट, कुछ विषय, कुछ चर्चा कुछ लोगों के संबंध में ये सारी बातें उसमें थी और अभी ही बनाया है, बहुत पहले का नहीं है वो।
आदिवासियों के हितों को लेकर, आदिवासियों के मुद्दे को लेकर आप लगातार संघर्ष करते रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी में थे तब, और अब आदिवासी समाज के लोगों की एक उम्मीद है कि आप उनके लिए लड़ाई लड़ेंगे, तो वो लड़ाई अब कैसे जारी रहेगी?
वो वही मुख्य विषय है। ये जो हमने पार्टी भी परिवर्तित किया है, चेंज किया है, उसके पीछे जनजाति समाज, गरीब समाज, वो उनकी शिक्षा, वो बहुत सारे विषय में बहुत परेशान हैं। कोरवा, कमार, बिरहोर, पंडो, बैगा, ये जातियों पर शिक्षा कैसे होगी, मैंने चर्चा भी किया है। और इनको आगे बढ़ाने के लिए, इनको खड़ा करने के लिए, उठाने के लिए शिक्षा की दृष्टि से, सामाजिक दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से उनको कैसे उठाया जाए, ये महत्वपूर्ण विषय होगा।
ठीक है, तो ये थे NandKumar Sai जी और बहुत विस्तृत उनसे हमारी चर्चा हुई और उन्होंने स्पष्ट रूप से एक चीज कह दी है कि कोई किसी प्रकार का कोई राजनीतिक दबाव उनके ऊपर नहीं है और उन्होंने ये भी स्पष्ट रूप से कहा कि भारतीय जनता पार्टी में फिलहाल वापस जाने की उनका कोई इरादा नहीं है। कैमरामैन रमाशंकर के साथ राजेश मिश्रा, IBC24 Raipur.